नमस्कार, आप देख रहे हैं Online News India और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रहमान। दोस्तों, आजम खान को लेकर यूपी सरकार को एक बड़ा झटका लगा है। योगी सरकार को बड़ा झटका देते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने आजम खान की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है और इसके साथ ही यूपी सरकार को एक नोटिस भी जारी कर दिया है। पूरे मामले में योगी सरकार को जो है वो बड़ा बड़ा झटका लगा है। किस तरीके से इलाहाबाद हाईकोर्ट ने आजम खान की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है और किस तरीके से यूपी सरकार को इस पूरे मामले में एक नोटिस जारी कर दिया है। नव भारत टाइम्स की आप खबर अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। लिखा है, आजम खान की गिरफ्तारी पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने लगाई रोक, सफाई मशीन चोरी मामले में मिली राहत। इसके साथ ही नीचे लिखा है, आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बड़ी राहत दी है। रामपुर में दर्ज चोरी के मामले में आजम खान और अब्दुल्ला की गिरफ्तारी पर हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने मामले में यूपी सरकार को भी एक नोटिस जारी कर दिया है। तो रोक लगा दी है इलाहाबाद हाईकोर्ट ने आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला खान की गिरफ्तारी पर और इसके साथ ही योगी सरकार को एक नोटिस भेज दिया है। हाईलाइट्स देखिए खबर की। खबर के हाईलाइट्स में लिखा है, आजम खान को चोरी मामले में हाईकोर्ट से मिली राहत। चोरी का मामला था, उसमें राहत मिल चुकी है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने गिरफ्तारी पर फिलहाल रोक लगा दी है। जौहर यूनिवर्सिटी से जुड़ा है मामला और इसकी जांच भी चल रही है। खबर देखिए, खबर में लिखा है, आजम खान और उनके बेटे विधायक अब्दुल्ला आजम की गिरफ्तारी पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है। रामपुर के अजीम नगर थाने में दोनों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई थी। इन पर रामपुर नगर पालिका की सफाई मशीन चोरी का आरोप है। हाईकोर्ट में बचाव पक्ष की तरफ से वरिष्ठ अधिवक्ता इमरानुल्लाह ने बहस की। इस पर कोर्ट ने आजम खान और अब्दुल्ला आजम की गिरफ्तारी पर स्टे देते हुए यूपी सरकार को नोटिस जारी कर दिया है। इसके साथ ही खबर में आगे लिखा है, इलाहाबाद हाईकोर्ट में आजम खान की गिरफ्तारी पर रोक और एफआईआर दर्ज करने को लेकर अर्जी दाखिल की गई थी। मामले की सुनवाई के बाद जस्टिस सुनीत कुमार और जस्टिस सैयद वैज मियां की डिवीजन बेंच ने आदेश गिरफ-, आदेश गिरफ्तार पर रोक का आदेश दे दिया है। इसके साथ ही आपको वो मामला बताते हैं जो मा-, जिस मामले को लेकर एफआईआर की गई थी और कौन सा ये जो चोरी का मामला बताया जा रहा है, जो आरोप लग रहा है चोरी का, ये क्या पूरा मामला है। आजम खान पर आरोप है कि उनके खिलाफ पहले से दर्ज चोरी के केस का सामान अपनी यूनिवर्सिटी में छिपा कर रखा है। इस मामले में कुछ दिन पहले पुलिस ने आजम खान के बेटे विधायक अब्दुल्ला के दो दोस्त अनवर और सालिम को गिरफ्तार किया था। इसके बाद उनकी निशानदेही पर जौहर यूनिवर्सिटी में छापा भी मारा गया था। यहाँ परिसर की जमीन में दबी नगर पालिका की सफाई मशीन, मदरसा आलिया से चोरी की गई हजारों किताबें और कई अलमारी बरामद करने का दावा किया गया है, जिसको लेकर एफआईआर दर्ज की गई और उस पर गिरफ्तारी पर जो है इलाहाबाद हाईकोर्ट ने स्टे लगा दिया है और इस, इस पूरे मामले पर, अ, यूपी सरकार जो, अ, यूपी सरकार को एक नोटिस भी जारी कर दिया है। इसके साथ ही खबर में लिखा है आगे, दूसरी तरफ़ शुक्रवार को पुलिस ने रामपुर नगर पालिका पहुंचकर चोरी से जुड़े मामले में रिकॉर्ड खंगाले। करीब दो घंटे तक पुलिस की ये कार्रवाई जारी रही। साथ ही कई कर्मचारियों से पूछताछ भी की गई। हालाँकि पुलिस की तरफ़ से ये नहीं बताया गया कि उनकी जाँच में क्या निकला, यानी कि पुलिस ने जाकर के जाँच की, लेकिन पुलिस ने ये नहीं बताया कि जाँच में क्या कुछ निकला है और क्या कुछ जानकारी जो है उन्होंने पुलिस ने नहीं दी। तो इसी के साथ योगी सरकार को जो है एक बड़ा झटका लग गया है और किस तरीके से नोटिस भी जारी कर दिया है और आजम खान और उनके बेटे की गिरफ्तारी पर पूरी तरीके से रोक लगा दी गई है। इससे पहले अफवाह आ रही थी कि किस तरीके से जो है चारों तरफ़ से अफवाह उड़ रही थी कि किस तरीके से आजम खान और उनके बेटे जो हैं वो अपनी सुरक्षा वापस कर चुके हैं और फरार हो चुके हैं। ये तमाम अफवाहें जो हैं आ रही थी, जिसको लेकर के उनकी पत्नी तंजील ने एक जबरदस्त जवाब जवाब दिया था और उसके साथ उन्होंने बताया था कि उनकी तबीयत जो है वो खराब है और वो अस्पताल में भर्ती हैं। वो बहुत दिनों से ये अफवाह हो रही थी। खबर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, अमर उजाला की खबर है। खबर में बताया गया है कि किस तरीके से अफवाहें उड़ रही थी आजम खान को लेकर के, उन्होंने की अपनी सुरक्षा वापस कर दी है और वो जो है फरार हो गए हैं। दोनों बाप बेटे जो है वो फरार हो गए। इस तरह की अफवाह उड़ रही थी। हालाँकि अफवाहों से पर्दा उनकी बीवी ने हटा दिया। खबर में लिखा है, डॉक्टर फातिमा ने मंगलवार को जारी बयान में कहा कि 9 सितंबर को जांच में पता चला था कि मेरे पति को आ, मेरे पति के दिल में ब्लॉकेज है। इसके बाद उनकी एंजियोग्राफी हुई और स्टेंट डाले गए। उनको उनके कहीं जाने की बात को लेकर कहा कि पति आजम खान बीमार है और अब्दुल्ला अपने पिता की तीमारदारी में व्यस्त है। तो उसको लेकर के तमाम अफवाहें उड़ाई गई थी कि उन्होंने जो है सुरक्षा वापस कर दी है और अब जो है वो फरार हो गए हैं इसी पूरे मामले को चलते। लेकिन उनकी जो पत्नी है डॉक्टर फातिमा, उन्होंने किस तरीके से बताया कि आजम खान जो है वो बीमार हैं, अस्पताल में भर्ती हैं और जो बेटे हैं उनकी तीमारदारी में लगे हैं। इसके साथ ही खबर में देखिए आगे क्या लिखा है। उन्होंने कहा कि मेरे पति कानून का पालन करने वाले और न्याय पसंद व्यक्ति हैं। बीमारी की वजह से वो दबाव झेलने की स्थिति में नहीं है। यदि किसी विवेचना में उनकी जरूरत हो तो वह स्वस्थ होने के बाद पूरा सहयोग करेंगे। उन्होंने कहा कि उनके बीमार होने की जानकारी कोर्ट को भी दे दी गई है। डॉक्टर फातिमा इस बात को पूरी तरह से गलत बताया कि आजम खान और अब्दुल्ला ने अपनी सुरक्षा वापस कर दी है। इस पूरे मामले पर एसपी का क्या कहना था वो देखिए। पुलिस इस पूरे मामले पर क्या कह रही थी जिसको लेकर के ये अफवाह उड़ाई गई थी कि आजम खान जो है वो फरार हो गए हैं अपनी सुरक्षा वापस को लेकर। इस पूरे मामले पर रामपुर एसपी अशोक कुमार ने कहा कि पुलिस को पता नहीं है कि आजम खान कहाँ है। आजम खान और अब्दुल्ला आजम ने अपने गनर वापस लौटा दिए हैं। सुरक्षा कर्मियों से कहा गया था कि पता करो कि वो लोग कहाँ हैं, तो उन्होंने बताया कि कोई जानकारी नहीं मिल रही है। एसपी ने इस संभावना से इनकार किया कि आजम खान के खिलाफ कोई लुकआउट नोटिस जारी किया जा रहा है। हालाँकि ऐसी अफवाह भी उड़ाई जा रही थी कि आजम खान और उनके बेटे के खिलाफ जो है लुकआउट नोटिस भी जारी किया जाएगा, तो ये भी अफवाह, इस अफवाह से भी उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हमें कोर्ट से जो आदेश मिलेगा उसके मुताबिक हम कार्रवाई करेंगे। वैसे उन्होंने इस बात से इनकार नहीं किया कि आजम खान को गिरफ्तार किया जा सकता है, जिसके बाद हाईकोर्ट ने आजम खान की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। ये लेटेस्ट अपडेट है आजम खान को लेकर के। आजम खान की गिरफ्तारी पर हाईकोर्ट ने पूरी तरीके से रोक लगा दी है और इस पूरे मामले पर यूपी सरकार को एक नोटिस जारी कर दिया है। इसके साथ ही रामपुर एसपी ने रामपुर एसपी ने आजम खान को लेकर कहा था कि आजम खान समाज के लिए एसेट हैं और उनकी सुरक्षा हमारे लिए, उनकी सुरक्षा जो है वो महत्वपूर्ण है और किस तरीके से जो है पता लगने के बाद उनके गनरों को दिल्ली जो है वापस भेज दिया गया था। खबर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, लिखा है, समाजवादी पार्टी के सीनियर नेता आजम खान की सुरक्षा में तैनात गनरों को वापस दिल्ली भेज दिया है। पिछले दिनों आजम खान ने अपनी सुरक्षा वापस कर दी थी। सर गंगाराम अस्पताल में इलाज करा रहे आजम खान ने सुरक्षा में तैनात गनरों को कहा था कि हमें आपकी जरूरत नहीं है, जिसके बाद जो है अफवाह उड़ने लगी थी कि वो जो है फरार हो गए हैं, इसलिए उन्होंने अपनी सुरक्षा जो है वापस कर दी थी। हालांकि सच ये है कि आजम खान की तबीयत अचानक बिगड़ गई और जैसे कि उनकी पत्नी ने बताया कि किस तरीके से जो है उनके हार्ट में ब्लॉकेज का मामला सामने आया, जिसके बाद उनको अस्पताल में भर्ती कर दिया गया और उसके बाद उन्होंने अपने गनरों में जो उनके सुरक्षाकर्मी जो थे, जो गनर थे, उनको वापस भेज दिया कि आपकी जरूरत हमें नहीं है। हालांकि पूरा मामला पता चलने पर जो पुलिस है उन्होंने वापस उनके गनरों को दिल्ली भेज दिया आजम खान के पास, क्योंकि पुलिस का कहना है कि उनकी सुरक्षा हमारी सुरक्षा है और आजम खान समाज के लिए एसेट हैं। इसके साथ ही लिखा है, सुरक्षा वापस किए जाने का मामला सामने आने के बाद रामपुर पुलिस ने आजम के पुलिस के संपर्क से बाहर जाने की बात कही। राजनीतिक गरमाई तो आजम खान की पत्नी तंजीन फातिमा ने आ, बयान दिया और वो सामने आकर उन्होंने कहा कि किस तरीके से जो है वो अस्पताल में भर्ती हैं, फरार नहीं हुए हैं, मेरे पति जो हैं वो कानून में विश्वास रखते हैं और किस तरीके से जो है पूरा का पूरा मामला गर्मा गया, अफवाहें उड़ने लगी और अफवाह ये भी हो गई कि आजम खान के खिलाफ जो है लुकआउट नोटिस भी जारी किया जा सकता है। हालांकि पुलिस ने इससे साफ इनकार कर दिया है और ता-, फिलहाल ताज़ा अपडेट ये है कि आजम खान जिस मामले को लेकर एफआईआर उन पर हुई थी उसकी गिरफ्तारी को लेकर जो है उन पर फिलहाल रोक लग गई है और यूपी सरकार को जो है एक नोटिस जो है हाईकोर्ट की तरफ से भेजा गया है। आप इस खबर पर क्या राय रखते हैं कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर लें ताकि जैसी कोई खबर कोई वीडियो हम डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक सीधा पहुंच सके।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।